हेलो एवरीवन गाइस, यदि आपने 12th pcm से कर लिया है और आप करियर ऑप्शन को सर्च कर रहे हैं कि भाई 12th pcm के बाद मैं क्या-क्या कर सकता हूं, तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। इस वीडियो में टोटल आपको 10 करियर ऑप्शन बताएंगे और प्रॉपरली आपको गाइड करेंगे कि भाई कौन-कौन से करियर ऑप्शंस की तरफ आप जा सकते हैं। तो वन बाय वन सारे करियर ऑप्शन कवर करेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कि भाई अगर आपने 12th pcm से किया है तो पहला ऑप्शन तो आपके पास आ जाता है कि भाई आप जा सकते हैं इंजीनियरिंग की तरफ। आप अगर इंजीनियरिंग करना चाहते हैं तो भाई आप इंजीनियरिंग की तरफ जा सकते हैं। और इंजीनियरिंग के लिए आप जानते हैं कि भाई आपको आईआईटी जेईई का एग्जाम देना पड़ता है, उसमें आपका मेंस होता है, एडवांस होता है। तो भाई आपको क्या करना पड़ेगा, आईआईटी जेईई का एग्जाम देना पड़ेगा, वहाँ से आपको बीटेक वगैरह करना पड़ेगा। उसके बाद आप क्या है इंजीनियरिंग में चले जाएंगे और आप एक इंजीनियर क्या बन सकते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन तो लगभग सभी लोग जानते हैं कि भाई हम इंजीनियरिंग की तरफ क्या है जा सकते हैं आफ्टर 12th pcm। अब इसके बाद हम बात करते हैं भाई 12th pcm के बाद क्या और ऑप्शंस हो सकते हैं। तो देखिए, सेकंड ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, वो है आर्किटेक्चर का, कि आप एक आर्किटेक्चर भी क्या है बन सकते हैं। और आर्किटेक्चर का भी काम काफ़ी अच्छा रहता है और वहाँ से भी आप क्या है एक अच्छी अर्निंग, एक अच्छी कमाई कर सकते हैं। अब इसके बाद जो आपके पास थर्ड ऑप्शन आ जाता है वो है आपका एविएशन का। आप क्या कर सकते हैं, एविएशन इंडस्ट्री में भी जा सकते हैं और 12th pcm के बाद भी आपके पास ये ऑप्शन ऑलरेडी अवेलेबल है, आप यहाँ पर भी जा सकते हैं। अब इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है आपका मर्चेंट नेवी का। आप मर्चेंट नेवी की तरफ भी जा सकते हैं। अब देखिए, मर्चेंट नेवी में क्या होता है कि भाई ये जॉब तो प्राइवेट है, ये जॉब तो प्राइवेट है, लेकिन यहाँ पर जो सैलरी होती है वो काफ़ी अट्रैक्टिव रहती है। और यहाँ पर क्या है भाई, ज़्यादातर समय आपको क्या है जॉब के समय में जहाज़ों में निकालना पड़ता है। तो भाई आप मर्चेंट नेवी में भी जा सकते हैं। मर्चेंट नेवी में भी डिपेंड करता है कि भाई आप किस पोस्ट के लिए आपने फॉर्म भरा है। तो भाई मर्चेंट नेवी में अलग-अलग पोस्ट के फॉर्म आते हैं और यहाँ पर भी आपको काफ़ी अच्छी अट्रैक्टिव सैलरी क्या प्रोवाइड की जाती है। अब इसके बाद आपका है जॉब नंबर 5। अब देखिए, जॉब नंबर 5 है, आप क्या है डिफेंस में जा सकते हैं। अब डिफेंस में आप जानते हैं कि भाई एनडीए का एग्जाम होता है, तो भाई आप एनडीए एग्जाम के थ्रू डिफेंस में भी जॉब कर सकते हैं। और एनडीए में तो आप क्या है, चाहे आप मेल कैंडिडेट हो चाहे आप फीमेल कैंडिडेट हो, दोनों लोगों के लिए ऑप्शंस अवेलेबल है। आप डिफेंस में अपना एक अच्छा करियर बना सकते हैं। एनडीए का फॉर्म निकलता है, उसको आप भरें और अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करने के बाद उस एग्ज़ाम को दें। कई बार क्या होता है, बच्चे 12th कर लेते हैं या 12th कर रहे होते हैं, वो सोचते हैं कि भाई बिना तैयारी किए केवल 12th का पढ़ के क्या हमारा एनडीए जैसे एग्ज़ाम में हो जाएगा, तो भाई उनको फिर क्या लास्ट में निराशा हाथ लगती है। देखिए, आप एक चीज़ ये सोच के देखिए कि भाई ऑलरेडी कई कैंडिडेट्स कोचिंग कर रहे हैं एनडीए एग्ज़ाम की और आप उस जगह विदाउट कोचिंग जा रहे हो, तो भाई आपका सिलेक्शन कैसे हो जाएगा? क्योंकि भाई कहीं ना कहीं कोचिंग में काफ़ी चीज़ें सिखाई जाती हैं देखिए एक चीज़ ये समझना होगा कि भाई कोचिंग इंपॉर्टेंट इसलिए होती है because वहाँ से हमको काफ़ी ज़्यादा गाइडेंस मिल जाता है। और देखिए विदाउट कोचिंग में क्या होता है कि भाई गाइडेंस हमको थोड़ा कम मिल पाता है, उसके चक्कर में क्या कई बार क्या हम पीछे रह जाते हैं। अब देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि भाई कोचिंग करना ही कंपलसरी है, लेकिन कोचिंग से कहीं ना कहीं एक हेल्प मिल जाती है। तो भाई अगर आपको कहीं से हेल्प मिल रही है तो मुझे लगता है कि भाई आपको हेल्प क्या है ले लेनी ज़रूर चाहिए। अब ये आपकी बात हो गई फिफ्थ जॉब की, डिफेंस जॉब की। अब इसके बाद हम बात करते हैं जॉब नंबर सिक्स की। तो देखिए जॉब नंबर सिक्स है आपका, आप क्या कर सकते हैं, कंप्यूटर सेक्टर में जा सकते हैं। आप आईटी या फिर कंप्यूटर सेक्टर में जा सकते हैं, वहाँ से भी आपको काफ़ी अट्रैक्टिव जॉब्स वगैरह मिल जाती हैं। अब देखिए कंप्यूटर में भी काफ़ी ज़्यादा कोर्सेस होते हैं, आप कोई एक कंप्यूटर कोर्स कर सकते हैं जहाँ से आपको एक अच्छा जॉब मिल सके। अब देखिए कंप्यूटर में कोर्सेज की अगर हम आपसे बात करें तो कंप्यूटर में बहुत सारे कोर्सेज हैं, बहुत सारे कोर्सेज हैं जो आपको एक जॉब्स की तरफ ले जा सकते हैं। तो भाई कोर्सेज अलग अलग टाइप के होते हैं। तो भाई अगर आपको कंप्यूटर जॉब्स के वीडियो चाहिए कि भाई कंप्यूटर ओरिएंटेड कौन कौन से जो जॉब्स हैं वो अवेलेबल हैं, तो उनके लिए आप क्या मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपको उसके लिए एक सेपरेट वीडियो ज़रूर दे दूंगा। अब इसके बाद हम बात करते हैं जॉब नंबर सेवन की। तो देखिए जॉब नंबर सेवन है हमारा टीचर का जॉब। आप क्या कर सकते हैं, आफ्टर 12th pcm आप अपना ग्रेजुएशन कर लें, ग्रेजुएशन करने के बाद बीएड कर लें, उसके बाद अपना टीटी वगैरह दीजिए और आप क्या है आसानी से एक टीचर क्या बन सकते हैं। तो भाई यहाँ से आप क्या सरकारी टीचर बन पाएंगे। और अगर आपको मान लीजिए प्राइवेट टीचर बनना है तो भाई आप 12th pcm आप कर चुके हो तो भाई आप क्या रिज्यूम वगैरह दे सकते हो प्राइवेट स्कूल्स में। तो कई बार क्या होता है भाई प्राइवेट स्कूल्स आपको क्या रख भी लेते हैं जॉब्स के लिए, तो वो भी आप काम कर सकते हैं। अगर आपको प्राइवेट जॉब चाहिए तो भाई अभी अभी से आप अप्लाई कर सकते हैं। अब इसके बाद हम बात करते हैं जॉब नंबर एट की। अब देखिए जॉब नंबर एट है आपका कि आप गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर सकते हैं। अब जैसे आपने सुना होगा कि भाई एसएससी है, बैंकिंग है, रेलवे है, इसी तरीके से और भी सेक्टर हैं और भी आपके फील्ड्स हैं, आप वहाँ पर प्रिपरेशन कर सकते हैं, आप यूपीएससी प्रिपरेशन कर सकते हैं। मतलब आप मूव ऑन कर सकते हैं सिर्फ गवर्नमेंट जॉब पर, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब में भी काफ़ी अलग अलग टाइप की जॉब्स हैं। जैसे मैंने आपको बताया एसएससी है, बैंकिंग है, रेलवे है, यूपीएससी है, तो ये काफ़ी डिपार्टमेंट्स हैं जहाँ पर आप एक अच्छा जॉब लगा सकते हैं। अब इसके बाद बात करते हैं पॉइंट नंबर नाइन की। अब देखिए पॉइंट नंबर अगर हम आपसे नाइन की बात करें तो वो है आपका साइंटिस्ट का जॉब। आप एक साइंटिस्ट भी बन सकते हैं। तो भाई आपने अगर 12th pcm किया तो आप साइंटिस्ट के ऑप्शन की तरफ भी मूव ऑन कर सकते हैं, वहाँ से भी आपको काफ़ी अट्रैक्टिव सैलरी भी मिलेगा और काफ़ी अच्छी आपकी पोस्ट भी होगी। अब इसके बाद जो लास्ट ऑप्शन है पॉइंट नंबर टेन, वो है आपका केमिस्ट। आप एक केमिस्ट अगर बनना चाहते हैं तो भाई आप केमिस्ट भी बन सकते हैं। तो देखिए 12th pcm करने के बाद जो ऑप्शंस हैं वो तो बहुत सारे अवेलेबल हैं, लेकिन एक बात ये ध्यान रखिएगा कि भाई जिस ऑप्शन पे जाना है उनमें से केवल कुछ ऑप्शन पर फोकस करें। ये नहीं कि भैया आप क्या सारे ऑप्शन को आपने सुन लिया तो ये आप सारे ऑप्शन पे फोकस कर रहे हैं, तो भाई ये कहीं ना कहीं आपका टाइम को क्या है वेस्ट कर देगा। अब देखिए मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। भाई कई बार क्या है 12th पास करने का बच्चे क्या करते हैं, आईआईटी भी दे रहे हैं, एनडीए भी दे रहे हैं, एयरफोर्स भी दे रहे हैं, अब भाई आपको सोच के देखो, देखो जो बच्चा आईआईटी की तैयारी किया होगा तो भाई उसका एनडीए और एयरफोर्स में होने के चांसेस कम है। उसके चांसेस कम इसलिए होते हैं बिकॉज उसने एनडीए एयरफोर्स के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन नहीं करी है, उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग नहीं करी है। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि भाई आप कुछ ऑप्शन पे फोकस करें। अगर आपको जिस एग्जाम में जाना है उस एग्जाम का सिलेबस देखें, एग्जाम पैटर्न देखें, किस टाइप का पेपर आ रहा है, प्रीवियस ईयर का पेपर देखें, उसके बाद अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करें। अगर आप उसके बाद अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करेंगे तो फिर वहाँ से आपके सिलेक्शन के चांसेस बनेंगे और एक अच्छे लेवल पे आप पहुँचोगे। और अगर आप ऐसे नॉर्मली प्रिपरेशन करते रहोगे कि भाई हम प्रिपरेशन कर रहे थे किसी और की, हमने सारे फॉर्म भर दिए, तो भाई हाथ क्या लगेगा, कुछ नहीं हाथ आने वाला। भाई एक चीज़ ये सोच के देखो, जिस एग्जाम के प्रिपरेशन करोगे सिलेक्शन वहीं तो होगा। अब ऐसा थोड़ी होता है कि भाई सब जगह सिलेक्शन हो जाएगा। अब देखिए एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा कि भाई आप जब अपना करियर सेट कर लेंगे, भाई मुझे इस करियर में जाना है, मुझे इस करियर की तरफ जाना है, तो भाई उसके अकॉर्डिंग आप उसका एग्जाम पैटर्न, सिलेबस सब कुछ सोच लें, उसके बाद उस प्रिपरेशन में लग जाएं। और जब आप प्रिपरेशन करने लग जाएंगे तो फिर आपको समझ में आएगा कि उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं, किस तरीके से करना है, वो सारी चीज़ें आपके सामने ओपन होती जाएंगी। और किसी भी एग्जाम के प्रिपरेशन करें, एक अपना स्ट्रेटजी बनाइएगा, उस स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग चलिएगा और अच्छे से फोकस करिएगा। और अगर आपको जानना है कि भाई आफ्टर टेंथ कौन से ऑप्शन अवेलेबल हैं, आफ्टर ग्रेजुएशन कौन से ऑप्शन अवेलेबल हैं, आफ्टर पोस्ट ग्रेजुएशन कौन से ऑप्शन अवेलेबल हैं, आपको कौन-कौन सरकारी जॉब मिल सकती है, कौन-कौन से करियर ऑप्शन अवेलेबल हैं, वो सब जानने के लिए आप प्लेलिस्ट में विजिट करें। प्लेलिस्ट का नाम है career after tenth twelfth graduation. इस प्लेलिस्ट में आप जाएंगे तो भाई आपको सारे करियर के रिलेटेड वीडियो मिल जाएंगे, after tenth, after twelfth, after graduation, after post graduation, सारे वीडियो मिल जाएंगे। और वो वीडियोस आपको इतनी ज़्यादा हेल्प कर देंगे, आपको सारा नॉलेज हो जाएगा और आप एक अपना अच्छा करियर डिसाइड कर सकेंगे। और कोई भी प्रॉब्लम आती है, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन दिखाई देगा, सब्सक्राइब कर लें चैनल को और नोटिफिकेशन बेल दबा दें। और अगर आपसे हो सकता है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो, तब तक थैंक यू सो मच।